Hello everyone, welcome back to my channel. देखिए आज मैं ये वाला डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये डिज़ाइन आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हैं, sweater, ladies sweater, gents sweater, किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हैं। रॉन्ग साइड पे ऐसे दिखता है। ये डिज़ाइन जस्ट सिक्स रोज का डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सेवन मल्टीपल में फंदा लेना है, प्लस थ्री प्लस टू करना होगा, multiple of seven plus three plus two. इसमें मैंने सेवन मल्टीपल करके fourteen plus three plus two कर लिया है, टोटल नाइनटीन कर लिया है। First row right side, first row सारी फंदा सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करना है। फर्स्ट रो सब सीधा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब सेकेंड रो, सेकेंड रो सारी फंदा उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। सेकेंड रो सब उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब थर्ड रो, थर्ड रो एक फंदा ऐसे स्लिप कीजिए। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। धागा आगे, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, धागा पीछे। अब एक फंदा ऐसे स्लिप करना है, धागा आगे, फिर दो फंदा उल्टा, एक दो, धागा पीछे। अब एक फंदा ऐसे स्लिप करना है। एक फंदा को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन खत्म हुआ है। आपको ये रिपीट करना है बार बार। तीन फंदा उल्टा, फिर एक फंदा स्लिप करना है, फिर दो फंदा उल्टा, एक दो, फिर एक फंदा स्लिप करना है। आपको ये रिपीट करना है। यहाँ से फिर वही रिपीट करना है। धागा आगे, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, धागा पीछे। अब एक फंदा ऐसे बिना बुने ऐसे स्लिप करना है, धागा आगे, फिर दो फंदा उल्टा, एक दो, धागा पीछे और फिर एक फंदा बिना बुने ऐसे स्लिप करना है। यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन खत्म हुआ है। लास्ट में आपको चार फंदा बचेगा, धागा आगे, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। थर्ड रो भी बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब फोर रो, फोर रो एक फंदा ऐसे स्लिप करना है। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है, धागा पीछे, तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा आगे, फिर बिना बुने एक फंदा ऐसे स्लिप करना है, धागा पीछे, फिर दो फंदा सीधा, एक दो, धागा आगे, फिर बिना बुने एक फंदा ऐसे स्लिप करना है। एक फंदा को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन खत्म हुआ है। आपको ये रिपीट, आपको ये रिपीट करना है बार बार। तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, फिर एक फंदा स्लिप कीजिए, दो फंदा सीधा, एक दो, फिर एक फंदा स्लिप कीजिए। आपको ये रिपीट करना है। यहाँ से फिर वही रिपीट करना है, धागा आगे, तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा आगे, फिर एक फंदा ऐसे स्लिप करना है, धागा पीछे, फिर दो फंदा सीधा, एक दो, धागा आगे, फिर एक फंदा ऐसे स्लिप करना है। यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन खत्म हुआ है। लास्ट में आपको चार फंदा बचेगा, धागा पीछे, तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। फोर रो भी बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब फिफ्थ रो, फिफ्थ रो एक फंदा ऐसे स्लिप करना है। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है, धागा आगे, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, धागा पीछे। अब पीछे के साइड से इस तरह से यार्न ओवर कीजिए। अब ये दो फंदा को एक फंदा बनाना है बैक लुक से, ये आगे के एक फंदा को इस तरह से पलटना है, फिर ये दो फंदा को एक फंदा बनाना है बैक लुक से। अब ये दो फंदा को एक फंदा बनाना है सीधे की साइड से।
फिर धागा आगे, आगे की साइड से यार्न ओवर कीजिए। एक फंदा को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन खत्म हुआ है। आपको ये रिपीट करना है बार बार। तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, फिर यार्न ओवर, फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना है बैक लुक से, फिर दो फंदा को एक फंदा बनाना है सीधे की साइड से, फिर यार्न ओवर। आपको यही रिपीट करना है। यहाँ से फिर वही रिपीट करना है, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, धागा पीछे। अब पीछे की साइड से यार्न ओवर कीजिए। अब ये दो फंदा को एक फंदा बनाना है बैक लुक से, आगे के एक फंदा को इस तरह से पलटना है, फिर ये दो फंदा को एक फंदा बनाना है बैक लुक से, फिर ये दो फंदा को एक फंदा बनाना है सीधे की साइड से, फिर धागा आगे, आगे की साइड से यार्न ओवर कीजिए। यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन खत्म हुआ है। लास्ट में आपको तीन फंदा बचेगा, तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। फिफ्थ रो भी बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब सिक्स रो, सिक्स रो सारी फंदा उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। सिक्स रो भी सब उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। देखिए ये डिजाइन जो सिक्स रोज का है, सिक्स रोज में ऐसा डिजाइन बन के आएगा। अब फिर से रो वन से सिक्स तक रिपीट करके जाना है। जब ये बार बार रिपीट करेंगे तो ये डिजाइन ऐसा बन के आएगा। लास्ट में मेरे चैनल को like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। Thank you.